हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है हमने ACCOUNTANCY सेक्शन पकड़ी हुई थी, तो उसका लेक्चर नंबर 11 है। लेक्चर नंबर 10 मतलब कि ledger अकाउंट का पार्ट नंबर 1 हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, जिसमें हमने ledger के थ्योरेटिकल पार्ट में गए थे। आज हम इसे प्रैक्टिकल पार्ट में लेके जाएंगे ledger अकाउंट को, और इधर ही हम इसे सम अप करके एंड कर देंगे, ठीक है। तो आप सभी को जैसे पता है लास्ट वीडियो में मैंने आपको होमवर्क दिया था, होप कि आप सभी ने उसकी जर्नल एंट्रीज करके रखी होंगी। जहां भी आपकी वो जर्नल एंट्रीज है बाहर निकाल लो, अभी हम उसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद ledger बनाएंगे, मतलब कि खाते बनाएंगे, सभी का खाता खुलेगा इसमें, देखते रहिए। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो भी इस प्लेटफॉर्म से पढ़ रहा है, हमारा एक ही फंडा है, कंसेप्ट पाओ मार्क्स लाओ। आपने अगर कंसेप्ट पा लिया, मार्क्स आपके और अपने आप आएंगे, मैं आपको इस चीज की गारंटी देता हूं। कोई भी डाउट आता है आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखिए। यूट्यूब ने इतना अच्छा बॉक्स दिया हुआ है, इतना अच्छी इंटरेक्शन के लिए हमें जगह दी है जहां पे एक हम और आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, तो आप उधर जरूर कमेंट कीजिए। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो ये हमने लास्ट वीडियो में आपको होमवर्क पार्ट दिया था जर्नल एंट्री, इसमें मैं ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा जर्नल एंट्रीज पे। जर्नल एंट्री पे आपको पूरी एक फुल फ्लेज टू, थ्री वीडियोस मिल जाएंगी, वो आप जरूर देख लीजिए। इधर आपको मैं क्लियर कर देता हूं, ऊपर ऊपर से बता देता हूं जर्नल एंट्री कैसे की जाती है। उसके बाद हम इसकी ledger बनाएंगे, ठीक है। तो आपको जैसे पता है अकाउंटिंग एक साइकिल है, ठीक है। उसमें आपका पहले रहता है identification, measurement, recording, then classification. Recording मतलब कि जनरल, क्लासिफिकेशन मतलब कि ledger. तो रिकॉर्डिंग पहले आपको करना आनी चाहिए, तो यही हमने इधर रिकॉर्डिंग सीखनी है। तो पहले देखते हैं आपकी पहली ट्रांजैक्शन क्या कह रहा है, started business with cash rupees hundred. आपने बिजनेस स्टार्ट किया रुपीज हंड्रेड से। आपका एक रहता है ट्रेडिशनल अप्रोच, जो मैंने पंचायत के टाइम सिखाया था, तो बड़े से स्टूडेंट कहते हैं सर मॉडर्न अप्रोच भी कराओ। तो जो जिनको ट्रेडिशनल अच्छा लगता है वो ट्रेडिशनल भी फॉलो कर सकते हैं, जिन्हें मॉडर्न अच्छा लगता है वो मॉडर्न अप्रोच भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों बेस्ट है। तो अगर मैं ट्रेडिशनल के हिसाब से बताऊं, ट्रेडिशनल अप्रोच कहता है जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट। तो बिजनेस में क्या आ रहा है, बिजनेस में आ रहा है कैश, तो cash account debit to capital account. ये आपकी पहले की जर्नल एंट्री है, ठीक है, फर्स्ट पार्ट की। अगर मैं मॉडर्न अप्रोच से बताऊं, मॉडर्न अप्रोच कहता है अगर एसेट है, एसेट बढ़ रहा है तो उसे डेबिट कर दो, as cash is your asset, asset आपका बढ़ रहा है, है ना, तो हमने उसे डेबिट कर दिया। कैपिटल अगर बढ़ रही है तो उसे क्रेडिट कर दो, तो हमने उसे क्रेडिट कर दिया। होप की क्लियर होगा।
अब देख सकते हो नीचे मैंने एंट्रीज की हुई है, cash account debit to capital account, तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to capital account, being cash introduced in the business, this is your narration. बाकियों में मैंने नहीं लिखी, मैंने सिर्फ फर्स्ट वाले में लिखी है आपको बस क्लियर अप करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, सेकंड ट्रांजैक्शन क्या कह रहा है, सेकंड ट्रांजैक्शन कह रहा है purchase good for rupees ten. ठीक है, मैंने आपको बताया था जब भी गुड्स खरीदेंगे तो हमने परचेज वर्ड यूज करना है, तो एंट्री आपकी क्या हो जाएगी, purchase account debit to cash account. जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट, पैसा गया तो टू कैश कर दो, खत्म। Third entry purchase goods from Ram, नाम हम उसी का याद रखते हैं जिसने उधार पर खरीदा है, बाकी जो कैश में दे गया उसको भूल जाओ, हम आपके हैं कौन। तो परचेज गुड्स फ्रॉम राम, आपने राम से परचेज किया तो इसकी एंट्री क्या होगी, परचेज अकाउंट डेबिट, पैसा तो आया नहीं, राम बेचारे आ गए हैं तो राम को लिख देते हैं purchase account debit to Ram account. Next आपका आ जाता है सोल्ड गुड्स फॉर कैश। आपने अब क्या किया, गुड्स सोल्ड किए हैं, बेचे हैं कैश पर, तो जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट, तो पैसा आया cash account debit to sales account. Hope की क्लियर होगा। नेक्स्ट एंट्री की बात करते हैं, sold goods to Mohan. Mohan को जब आप बेचोगे तो इसकी जनरल एंट्री क्या होगी, पैसा तो आया नहीं, उधार पर बेचा है, तो Mohan account debit to sales account. ठीक है। Next journal entry, purchase machinery for rupees ten. अब आपने मशीन परचेज की, जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट। आया क्या आपके पास, मशीन आई, तो मशीन को डेबिट कर दो। गया क्या, कैश गया, टू कैश कर दो। ये आपकी जनरल एंट्री है। Seven journal entry, depreciate machinery for rupees ten. अब आपने मशीन को डेप्रिशिएट कर दिया, डेप्रिशिएट आपको पता है इज योर एक्सपेंस, एक्सपेंस जब जब बढ़ेगा उसको डेबिट करना है अकॉर्डिंग टू मॉडर्न अप्रोच, तो डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट, ठीक है, टू मशीनरी आपकी एसेट है, एसेट जब आपका घटेगा तो हमने क्या करना है, क्रेडिट करना है टू मशीनरी। ठीक है। Next journal entry, salary paid, expense बढ़ गया, सैलरी आपने पे की एक तरह की, salary account debit to cash account. ठीक है। Next salary outstanding, salary outstanding की क्या एंट्री होगी, देखो जब आप सैलरी पे करते हो तो उसकी एंट्री क्या होती है, सैलरी टू कैश।
ठीक है। अब पैसा नहीं जा रहा तो इसकी पता है क्या, अगर किसी को प्रॉब्लम आती है तो आप ऐसे कर सकते हो, सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी भी इसकी एंट्री कर सकते हो। कैश तो गया नहीं, सैलरी तो डेबिट करेंगे ही करेंगे, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी आप इसकी जनरल एंट्री कर सकते हो। अगर सिंपल बात की जाए, जिन्हें समझ आ गए हैं हमारे अप्रोच, तो वो आपका रहेगा जैसे आपको पता है salary outstanding is your liability, liability जब जब इंक्रीज होगी हमने उसे करना है क्रेडिट, ठीक है, तो इसलिए हमने सैलरी आउटस्टैंडिंग को किया क्रेडिट। तो इसकी जनरल एंट्रीज अब मैंने इधर नीचे लिख दी हैं, होप कि आपको सभी की जनरल एंट्री आ गई होगी समझ। ये आपकी जनरल एंट्री, ठीक है। अब बात करते हैं ledger की, जिस चीज पे हमारा टॉपिक है, ठीक है। अब ledger के लिए मैंने आपको बताया था खाते। अब आपको इधर जितने भी अकाउंट दिख रहे हैं, जैसे cash account, capital account, purchase account, ये कैश तो ऊपर आ गया, इसको आप छोड़ सकते हो, परचेज भी ऊपर आ गया, राम अकाउंट कैश ऊपर हो गया है, सेल्स अकाउंट, जितने भी आपको अकाउंट दिख रहे हैं, जितने भी अलग अलग नाम आपको दिख रहे हैं, इन सभी का खाता खुलेगा, ठीक है। कैश का अलग खाता खोलो, कैपिटल का अलग खाता खोलो, परचेज अकाउंट का अलग खाता खोलो। अब मैं आपसे पूछूं, आप मुझे बता सकते हो कि कैश हमारे बिजनेस में कितना पड़ा है? इधर से देखकर कुछ नहीं पता चल रहा, हमें नहीं पता चल रहा कितना पड़ा है। इधर कैश डेबिट हो रहा है, इधर क्रेडिट हो रहा है, फिर फोर ट्रांजैक्शन फिर से डेबिट हो गया। तो ये जो चीज है, इस चीज को पता करने के लिए आपको क्या बनाने पड़ते हैं, ledger. ledger आपको बताएगा कि आपको at a particular point of time आपके पास कितना कैश पड़ा है, तो हम वो ledger से बनाएंगे। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आपको मैं ऑफ स्क्रीन ले चलता हूं। ऑफ स्क्रीन में हम देखते हैं कि लेजर्स कैसे बनाया जाएगा, क्योंकि स्क्रीन पे तो बनेगा नहीं। तो आप इधर भी देख लो, इसमें आपका मशीन का भी अलग खाता खुलेगा, जो जो अलग अलग नाम दिख रहे हैं, डेप्रिसिएशन का भी खाता खुलेगा, सैलरी का भी खुलेगा, आउटस्टैंडिंग सैलरी का। तो आपको पता चल गया कितने खाते खुलने हैं, एक, दो, तीन, चार, ऊपर कितने थे, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, इलेवन अकाउंट्स आपके खुलेंगे इन ट्रांजैक्शन में। जितने अलग अलग आपको नाम दिखे हैं उन सभी का अलग अकाउंट खुलेगा। तो चलो अब हम चलते हैं ऑफ स्क्रीन, जहां पे हम बनाना सीखेंगे ledger अकाउंट कैसे बनाया जाता है, उसे क्लोज कैसे किया जाता है और उसे ओपन कैसे किया जाता है।
तो ये है मैं आपके लेजर्स जो मैंने बनाकर रखे हैं आपको, जैसे पिछले मैंने अभी पीछे बताया आपको। तो एक आपका कैश अकाउंट है, सेकेंडली कैपिटल अकाउंट है, फिर परचेज अकाउंट, हर एक का आगे भी और भी पेजेस हैं, उसमें हर एक काम खाता खोलेंगे और उनकी ट्रांसैक्शंस करेंगे, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मेट आपको जैसे पता है, डेट ये आपके डेबिट साइड रहती है, पर्टिकुलर्स, ये ledger फोलियो नहीं आएगा, सॉरी, इधर इधर आएगा जनरल फोलियो, इसे करेक्ट कर लीजिए, ये आपका जनरल फोलियो आएगा। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था फॉर्मेट के बारे में। अमाउंट, डेट, पर्टिकुलर्स और इधर भी क्या आ जाएगा, जनरल फोलियो, ठीक है। होप की क्लियर होगा। अब हम बनाने जा रहे हैं कैश अकाउंट। आपको पता है आपके जो बिजनेस है, बिजनेस में 90% ट्रांजैक्शन कैश रिलेटेड ही रहती हैं। तो कैश अकाउंट की सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसी अकाउंट में आपको सब कुछ क्लियर अप हो जाएगा, क्योंकि इसकी सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन आपको जैसे पता है। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पहली ट्रांजैक्शन क्या कह रहा है आपको, cash account debit to capital account. सबसे पहले मैं क्या पकड़ रहा हूं, कैश अकाउंट पकड़ रहा हूं, बाकी अकाउंट को भूल जाओ, ठीक है, कैश अकाउंट पकड़ रहा हूं। तो आप सभी को जैसे पता है इधर हमने क्या करना है, देखो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। ये जो आपका डेबिट साइड है ये आपका होता है टू वाली साइड, ठीक है, और जो क्रेडिट साइड है ये आपकी होती है बाय वाली साइड, ठीक है। आपकी पहली ट्रांजैक्शन क्या है, cash account debit to capital account. पहली ट्रांजैक्शन यही है, cash account debit to capital account. तो जिसका हम अकाउंट बना रहे हैं उसको आप भूल जाओ, कैश को आप भूल जाओ, तो बचा क्या, टू कैपिटल, बचा क्या, टू कैपिटल, तो इधर लिख दो टू कैपिटल। अगर तो बाय कैपिटल होता, जो डेबिट है उधर आपने एज्यूम करना है कि बाय है, ठीक है, तो इधर टू कैपिटल आ गया। अमाउंट कितनी है, हंड्रेड रुपीज, इधर हमने लिख दिया हंड्रेड रुपीज। होप की क्लियर होगा। या दूसरा तरीका है, आप क्या बना रहे हो, cash account. Cash is your asset. Asset जब जब बढ़ता है हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, तो डेबिट कर दिया हमने टू कैपिटल से, ठीक है। कैश अकाउंट में कभी कैश नहीं लिखेंगे हम, जिसका अकाउंट बना रहे हैं उसमें कभी वो चीज अपने आप अपना खुद का वो नहीं आता, ये भी चीज याद रखिए। आगे हम बढ़ते हैं, सेकंड ट्रांजैक्शन जैसे आपको दिख रही है उसमें क्या है, purchase account debit to cash account, ठीक है, purchase account debit to cash account. Cash को भूल जाओ, दूसरा क्या बचा, परचेज। परचेज के साथ कुछ नहीं लगा, एज्यूम कर लो कि उधर बी बाय लगा है, तो बाय परचेज लिख दो, और कितनी अमाउंट आएगी? टेन रुपीज ठीक है? या दूसरा तरीका यह था, इसमें कैश आपका घट रहा है, कैश यूजर एसेट, एसेट जब जब घटेगा हम उसे क्रेडिट करेंगे, कर दिया हमने क्रेडिट। अब थर्ड ट्रांसैक्शन है purchase account debit to Ram account, इसमें तो कैश है ही नहीं तो इसमें इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, इसे भूल जाओ। नेक्स्ट है cash account debit to sales account, ठीक है, फोर्थ ट्रांसैक्शन क्या है, cash account debit to sales account, तो इसमें कैश आ रहा है, ठीक है, कैश आ रहा है तो टू सेल्स आ रहा है, तो टू सेल्स लिखो इधर, टू वाली साइड कौन सी है, debit, to sales ten rupees. Next transaction Mohan account debit to sales account, Mohan account debit to sales account है आपका, ठीक है, तो इसमें भी कोई कैश नहीं आया तो इसे भी भूल जाओ। नेक्स्ट है machinery to cash, machinery to cash, by machinery लिख देते हैं इधर, रुपीज टेन। नेक्स्ट है डेप्रिसिएशन टू मशीनरी, कैश तो नहीं है, भूल जाओ। नेक्स्ट है salary to cash, by salary लिख दो इधर, कितनी दी है सैलरी, टेन रुपीज। नेक्स्ट है सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी नहीं आएगी, तो मतलब कि हमारा इधर ही कैश अकाउंट खत्म हो गया। अगर देखी जाए सारी ट्रांसैक्शंस में मैंने कैश, कैश की सारी एंट्रीज कर दी, तो अब हम क्या करते हैं, बैलेंस। अब हमने क्या करना है, बैलेंस करना है। बैलेंस कैसे करते हैं, डेबिट और क्रेडिट का टोटल। डेबिट साइड का टोटल कितना है, ठीक है, डेबिट साइड का टोटल आ रहा है 110, क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है 10, 20, 30, क्रेडिट साइड का टोटल कितना आ रहा है 30। तो जो बड़ा है वो दोनों साइड लिख दो, बड़ा कितना है 110, दोनों साइड हम 110 लिख देंगे, ठीक है। लेकिन इधर तो 110 नहीं है, इधर तो 30 है, तो इसको 110 बनाने के लिए हम इधर लिख देंगे बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। तो कितना कम है क्रेडिट साइड, इधर 110 था, इधर 30 था, 110 में से आप 30 माइनस कर लो तो आपका आ जाता है 80। तो मैं आपसे पूछूं आपका कितना बैलेंस है कैश का, तो आपको बताना है मेरा कैश का बैलेंस है 80 रुपीस। तो अब आप चेक करोगे कि मेरे पास 80 रुपीस है कि नहीं है। अगर तो बाय चांस 70 रुपीस बचते हैं या 60 रुपीस बचते हैं, ये जो 10-20 रुपीस का आपका डिफरेंस आ रहा है, आपको ढूंढना पड़ेगा कि कहाँ पे कोई गड़बड़ी तो नहीं हो गई, आपसे कोई गलत ट्रांसैक्शन तो नहीं होगी, या आपके जो बिजनेस में बाकी इंसान आपके एम्प्लॉयज हैं उन्होंने कहीं घोटाला तो नहीं किया, वो चीज भी आप इधर से पता कर सकते हो। ये आपका हो गया क्लोजिंग बैलेंस। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था क्लोजिंग को आपने अब अगले साल का वो ओपनिंग बन जाता है, मतलब अब अगले साल का ओपनिंग कहां से होएगा, इधर से। तो इसकी पहले अगले साल की जब आप ledger स्टार्ट करोगे तो इधर लिख दोगे to balance brought down rupees eighty, ठीक है। तो इसका क्या रहेगा, to balance brought down rupees eighty. ये अगले साल का खाता इधर से आपने स्टार्ट कर दिया, पहले साल का इधर खत्म होता है तो अगले साल का इधर से स्टार्ट हो गया। आपने ये चीज याद रखना है, जो पिछले साल का या पिछले दिन का आप कह सकते हो क्लोजिंग होता है वो अगले दिन का ओपनिंग होता है। तो अब इधर से रिलेटेड आप, अगर आपको MCQ आए, ठीक है, ध्यान से समझना, अगर आपको MCQ आ जाए if your debit side is greater, अगर आपकी डेबिट साइड बड़ी है तो क्लोजिंग बैलेंस क्या आएगा? डेबिट साइड अगर बड़ी है तो क्लोजिंग बैलेंस आपका किस तरफ आएगा, क्रेडिट साइड आएगा, मतलब कि बाय बैलेंस कैरी डाउन आएगा। ये आपको मैंने पिछली बार भी बताया था, फिर भी स्टूडेंट्स को एंड तक प्रॉब्लम रही थी, सर कैसे, क्यों, क्या, वाई, ये बड़े क्वेश्चन आए थे, तो आपको इधर से पता चल गया। फिर अगर क्रेडिट साइड बड़ा होगा तो डेबिट साइड आपका क्या आएगा, टू बैलेंस कैरी डाउन, आपने ये चीज याद रखना है। और ओपनिंग बैलेंस में हमेशा ब्रॉड डाउन आएगा और क्लोजिंग बैलेंस में हमेशा कैरी डाउन आएगा, ये चीज भी याद रखो। फिर लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था जब डेबिट साइड बड़ी होगी क्रेडिट साइड के तो बैलेंस क्या होगा, डेबिट ही होगा, जो बड़ा होता है वही बैलेंस आता है, तो ये वाला बैलेंस गिना जाता है, आप ये चीज याद रखना। तो डेबिट साइड इधर बड़ी थी तो बैलेंस कौन सा आया, डेबिट ही आया, तो कैश अकाउंट का ये बैलेंस आया। अब आगे हम बनाने जा रहे हैं कैपिटल अकाउंट, ठीक है, इनकी एक एक दो दो ट्रांसैक्शन होगी, सबसे ज्यादा ट्रांसैक्शन कैश की थी आपको पता है। तो आगे बढ़ते हैं, कैपिटल अकाउंट कैसे बनाएंगे। कैपिटल की आपको दिख रही है सिर्फ और सिर्फ first transaction, that is cash account debit to capital account. Capital को भूल जाओ तो हम इधर क्या लिख देंगे, बाय कैश अकाउंट, कितना, रुपीज टेन। कैपिटल की और कोई ट्रांसैक्शन तो नहीं है, आप देख लीजिए ध्यान से, आपके पास अगर आपने ट्रांसैक्शन इसकी की हुई है, पीछे मैंने आपको वीडियो में कराई है, तो कैपिटल की और कोई ट्रांसैक्शन नहीं है। अब सिंपल और सिंपल हम क्या करेंगे, बैलेंस, इधर दस रुपए आया, इधर आप बैलेंस कर दो, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितने कैपिटल का बैलेंस आएगा, सॉरी कैरी डाउन, ठीक है, कितना बैलेंस आएगा, रुपीज टेन, हमने इधर क्लोज कर दिया रुपीज टेन, इधर भी क्लोज कर दिया रुपीज टेन। अब इसका बैलेंस इस तरफ आ जाएगा, ओपनिंग, ओपनिंग क्या आएगा इसका, बाय बैलेंस brought down rupees ten. ये अगले साल का स्टार्ट हो गया इधर से। अब आगे हम बात करते हैं परचेज अकाउंट। परचेज अकाउंट आपको कहां कहां दिख रहा है, ध्यान से देखिएगा। परचेज अकाउंट मुझे दिख रहा है पहली ट्रांजैक्शन में। पहली ट्रांजैक्शन क्या है, purchase account debit to cash account. तो इसकी कहां पे आएगा, टू कैश लिख देते हैं। टू कैश किस तरफ आएगा, इस तरफ, ये टू वाली साइड है, रुपीज टेन। दूसरी है परचेज टू राम, तो टू राम भी इधर आ जाएगा, रुपीज टेन। अब इधर क्या कर देंगे हम, balance by balance brought carry down. Carry down कितना आएगा, इधर का बैलेंस अगर ट्वेंटी है, अगर इधर का बैलेंस ट्वेंटी है तो इधर का बैलेंस भी ट्वेंटी होगा, ठीक है। तो इधर हम बैलेंस कितना लिख देंगे, ट्वेंटी। तो ओपनिंग बैलेंस किस तरफ आ जाएगा, debit side, to balance brought down rupees twenty. Hope की क्लियर होगा। परचेज अकाउंट भी बन गया, कैपिटल अकाउंट भी बन गया, कैश अकाउंट भी बन गया। अब अगर आपसे पूछे आपने साल भर में कितनी परचेज की है, तो इधर से आप देख लीजिए आपने साल भर की परचेज की है ट्वेंटी, जितने का बैलेंस आया। आपकी कैपिटल कितनी थी, दस की। आपका कैश कितना बचना चाहिए एंड में, अस्सी रुपए बचना चाहिए। अब आगे हम बात करते हैं बाकी अकाउंट्स बनाते हैं, सारे अकाउंट बनाएंगे, उसके बाद आने वाली वीडियोस में जब ट्रायल बैलेंस स्टार्ट करेंगे इसी क्वेश्चन का ट्रायल बैलेंस भी बनाएंगे। अब बात करते हैं राम अकाउंट की। राम अकाउंट कैसे बनाएंगे, ठीक है। राम अकाउंट के आपको कोई ट्रांसैक्शन दिख रही है? हाँ, थर्ड ट्रांसैक्शन आप देखिए, purchase account debit to Ram account है, तो परचेज बाय परचेज हो गया, तो बाय परचेज किस तरफ आ जाएगा, इस तरफ। कितना, रुपीज टेन। तो अब अगर राम हमारे पास आएगा, हमसे पूछेगा कि सर हमें बताइए हमारा कितना बैलेंस है, तो हम बता देंगे कि जनाब आपका कितना बैलेंस है। तो इधर आपका आ जाएगा to balance carry down rupees ten. तो उसको हम बता देंगे आपका बैलेंस कितना है, दस रुपए का बैलेंस है, तो बैलेंस अपना चुकता कर जाओ, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सेल्स अकाउंट। सेल्स अकाउंट की आपको दिखती है फोर्थ ट्रांसैक्शन। फोर्थ ट्रांसैक्शन क्या है, cash account debit to sales account, तो बाय कैश आ जाएगा। बाय कैश किस तरफ आ जाएगा, इस तरफ, ठीक है। सॉरी, राम जो है उसको तो हमने पैसे देने, वो तो हमारा क्रेडिटर है, ठीक है, वो मैंने बोल दिया कि चुकता हमने करना उसका पैसा। तो बाय कैश अकाउंट इधर आ जाएगा और फिर से आ जाएगा दूसरा आपका आता है बाय मोहन अकाउंट।
कैश में आपका आ जाएगा टेन, मोहन में भी आपका आ जाएगा टेन। तो साल भर में हमने सेल कितनी की, बीस रुपए की की। तो इधर लिख देते हैं to balance carry down twenty rupees, ठीक है। अगला है मोहन अकाउंट, ठीक है। मोहन अकाउंट की आपको दिख रही है फिफ्थ एंट्री। फिफ्थ एंट्री में क्या है, मोहन अकाउंट क्या कह रहे हैं, Mohan account debit to sales account. तो हम क्या लिखेंगे, to sales, he is our debtor. तो इधर क्या रहेगा, by balance broad carry down. Next है आपका मशीनरी अकाउंट, ठीक है। मशीनरी अकाउंट में क्या आपकी ट्रांसैक्शन आएगी, सबसे पहले हमने मशीनरी परचेज की थी, कौन सी ट्रांसैक्शन में, सिक्स ट्रांसैक्शन में हमने मशीनरी परचेज की थी। तो क्या है entry, machinery account debit to cash account. तो मशीनरी को हम भूल जाते हैं तो टू कैश लिख देते हैं इधर। अगला है बाय डेप्रिसिएशन टू मशीनरी, तो इधर बाय डेप्रिसिएशन लिख देते हैं, कितने की, दो रुपए की। अब आपसे पूछी जाए कि आपकी मशीन कितने की बची है, तो मशीन हमारे पास जनाब बच रही है आठ रुपए की। By balance carry down rupees eight, ठीक है। मशीन हमारे पास कितनी बैलेंस है, आठ रुपए का बैलेंस है हमारे पास मशीन का। आगे बढ़ते हैं, जो हमारे दो तीन अकाउंट्स और बच गए हैं उससे बनाते हैं। अब आगे हमारा बच जाता है एक डेप्रिसिएशन अकाउंट। तो डेप्रिसिएशन अकाउंट की आपको पता है एक ही ट्रांसैक्शन है, कौन सी दिख रही है मुझे, वो सेवंथ एंट्री आप देख सकते हो। तो उसकी एंट्री क्या होगी, टू मशीनरी। तो इधर मैं डाल देता हूं टू मशीनरी अकाउंट। कितनी है डेप्रिसिएशन, दो रुपये। तो इधर हम बैलेंस कर देते हैं, बाय बैलेंस कैरी डाउन दो रुपये, ठीक है। क्लोज कर दें। नेक्स्ट है आपका सैलरी अकाउंट। सैलरी अकाउंट की लास्ट दो ट्रांसैक्शन है, तो पहली आती थी टू कैश, इधर लिख देते टू कैश। सैलरी हमारी गई पहले कैश से गई है दस रुपये, फिर गई है आउटस्टैंडिंग भी गई है, आउटस्टैंडिंग सैलरी लिख देता हूं इधर मैं, कितनी गई है, दस रुपये। तो बैलेंस कर दे इधर, इधर बैलेंस कितना रहेगा, बाय बैलेंस कैरी डाउन बीस रुपए का। मतलब साल भर में हमने कितनी सैलरी दी है, बीस रुपए। चाहे अभी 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 हमने दस रुपए नहीं दी, वो आउटस्टैंडिंग है, फिर भी एक तरह की देने वाली तो बन गई है ना। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं सैलरी आउटस्टैंडिंग। सैलरी आउटस्टैंडिंग की क्या आ जाएगा, बाय सैलरी दस रुपये। तो इधर आपका आ जाएगा balance, to balance carry down. सारे अकाउंट हमने बना लिए, सारा जो आपको होमवर्क दिया था जनरल का उसमें जितने भी अकाउंट बनते थे हमने बना लिए, और ये था आपका ledger. होप कि आपको क्लियर होगा, क्योंकि अब आने वाली वीडियो में इसी का, इसी क्वेश्चन का हम ट्रायल बैलेंस भी बनाएंगे। उसमें हम प्रूव करके बताएंगे कि आपकी एरिथमेटिकल कैलकुलेशन, मतलब इसमें हमने एरिथमेटिकल एक्यूरेसी के साथ कैसे अकाउंट बनाए हैं, उसमें हमें पता चलेगा कहीं हमने अकाउंट्स बनाने में कहीं गलती तो नहीं की। जो तो पंचायत ACCOUNT ASSISTANT में सिलेक्ट हो गए तो उन्हें मैं बता दूं आपका वर्क यही है, आपको इसी की ट्रेनिंग दी जाएगी। आप सभी को पता है कि आपकी जो ट्रेनिंग पीरियड रहना है एट टू नाइन मंथ्स का, उसमें आपको इस चीज़ की ट्रेनिंग दी जानी है कि आपने कैसे अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, क्योंकि बड़े से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं होंगे, तो उन्हें इस चीज़ की ट्रेनिंग दी जाएगी। होप कि आपको क्लियर होगा, अच्छा लगा होगा, आसान लगा होगा। इसके रिलेटेड कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आएंगे, मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन मैंने जैसे कि आपको स्टार्टिंग से बोलते आया हूँ, कंसेप्ट इज पावर, या आप कह सकते हो कंसेप्ट पाओ मार्क्स अपने आप, कंसेप्ट पाओ मार्क्स लाओ, ये आपका हम फंडा रहना चाहिए जब भी आप इसके एग्जाम के लिए कोई भी प्रिपेयर कर रहे हो। तो गाइस आज के लिए हम इत-, अपनी वीडियो इतनी रखते हैं। अगर आपको अच्छी लगी होगी प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ Facebook, TELEGRAM, इंस्टा जहां भी हो आप उधर शेयर कर दीजिए। अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक बटन को ज़रूर दबाएं, और अगर अभी भी कोई भी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में लिखिए, अगर जेन्युइन होगा मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो आज के लिए गाइस इतना ही रखते हैं। Thank you, have a good day and enjoy your day guys.